आप सभी को राम राम, कैसे आप लोग? तो आप लोगों को पता है, अगर आपने मुझे डेली बेसिस फॉलो करा तो आपको पता होगा मैंने एक नई क्राइटेरिया चालू की है, मतलब नई कैटेगरी चालू की है, जो कि WASTE OF MONEY category. इसके अंदर मैं ऐसे electric Scooter बताता हूँ जिनको अगर आप लोग खरीदते हो तो एक तरह से ये है कि आप लोग पैसों में आग लगा रहे हो। जैसे पटाखे खरीदते वक्त लोग बोलते हैं ना कि इससे बड़े पैसों में आग लगा दो, तो वही मैं कह रहा हूँ कि ये लेते समय आप ये सोचना कि फूंक रहे हो, क्योंकि उसके बजट में अच्छी रेंज वाले आपको electric Scooter मिल जाते हैं। अगर आप लोग मेरे चैनल में जाओगे तो सेम बजट में आपको electric Scooter मिल जाएंगे, ज़्यादा रेंज वाले और अच्छे फीचर के साथ। तो अगर आप लोग सोच रहे हो कौन सा electric Scooter है, कौन सी कंपनी का है, तो मैं बता दूं भैया फेमस कंपनी है। मेरी पिछली वीडियो की तरह नहीं कि मैं किसी भी रैंडम कंपनी को उठा के लिया सर्च करके, उसके अलावा आपको बताया था, जो कि था वैगट्रॉन। हाँ वैगट्रॉन, जो कि आप लोगों ने देखी होगी, ऑब्वियसली बात है, सवा लाख में आती है और आपको कम रेंज देती थी, देती है। तो इस वीडियो के अंदर मैं बात करने वाला हूँ ओकिनावा कंपनी के electric Scooter के बारे में, जो कि Okinawa Lite, जो कि आपको सत्तर हज़ार के बजट में आता है और रेंज देता है साठ किलोमीटर की बस। इतनी तो इसे सस्ते वाले दे देते हैं। तो अगर आप लोग जानना है कि WASTE OF MONEY electric scooter क्या क्या आप, आपको ऑफर करता है, मतलब फीचर स्पेसिफिकेशन वगैरह, तो भाई वीडियो पूरी एंड तक देखना, कहीं स्किप मत करना, क्योंकि ये मेरे हिसाब से तो WASTE OF MONEY है। बाकी आप लोग क्या सोचते हो कमेंट जरूर कर देना। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी चीज़ बताता हूँ आपको। इधर आओ, इधर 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 आपकी स्क्रीन है ना, यहाँ पे थोड़ा सा एक बटन होगा सब्सक्राइब वाला, उसको दबा के उसका कलर चेंज कर देना। और कलर चेंज करते करते इतना कर दो कि मेरे को एक लाख तक पहुँचा दो। उसके बाद मैं आपके लिए एक ऐसी चीज़ करवाऊंगा ना, ताकि आप लोग को मेरी वीडियो देखने में वो मज़ा आएगा और आप लोग इस चैनल में जुड़े रहोगे अल्टीमेटली। बस ये चीज़ बतानी थी। <laughs> बाकी बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो को, वो भी बिना किसी डेडिकेशन के, जैसे कि हमें गवर्नमेंट काम करती है हमको लेके, मतलब मिडिल क्लास को लेके। मैं कह रहा हूँ अल्टीमेटली गवर्नमेंट बिक गई है, जो बोलती है वो करती नहीं, और जो करती है वो बताती नहीं।
अगर मैं Okinawa Lite के बैटरी और पावर की बात करूं तो इसके अंदर आपको एक पॉइंट दो पाँच किलो वाट की लिथियम बैटरी मिल जाती है। इसके साथ इसके अंदर जो electric मोटर है वो ढाई सौ वोल्ट का पावर देने वाली है। और ये जो electric Scooter है सिंगल चार्ज से आपको साठ किलोमीटर तक की रेंज दे सकता है। अगर मैं braking system और पावर की बात करूँ Okinawa Lite की, तो इसके अंदर आपको फ्रंट पे डिस्क मिल जाते हैं और रियर साइड में ड्रम मिल जाते हैं। इस braking system के साथ आपको सीबीएस मिल जाता है, मतलब कॉम्बी braking system. Suspension की बात करें तो इसके फ्रंट पे आपको हाइड्रोलिक टेलीस्कोपिक मिल जाते हैं और रियर साइड में double shock dual tube technology मिल जाती है। और इसकी जो टॉप स्पीड है वो पच्चीस किलोमीटर पर आवर्स की है। अगर बैटरी चार्जिंग और टाइम की बात करें तो नॉर्मल चार्जर से फुल चार्ज हो जाएगी चार से पाँच घंटे के अंदर। और अगर मैं बात करूं Okinawa Lite के स्मार्ट फीचर की, तो इसके अंदर आपको बहुत सारे स्मार्ट फीचर मिलते हैं, जैसे कि आप लोग मोबाइल को इससे आसानी से कनेक्ट कर सकते हो। इसके अलावा इसके अंदर आपको LED display, digital instrument console, digital trip meter, digital speedometer, push button start, detachable battery, E A B S, micro charger with auto cut, हल्के वेट वाला aluminium alloy wheel, LED headlight, LED tail light, LED turn signal lamp और लो बैटरी इंडिकेटर जैसे कई सारे फीचर मिल जाते हैं। अगर मैं इसके प्राइस की बात करूँ तो इस electric Scooter की जो प्राइस है मार्केट के अंदर वो सड़सठ हज़ार से स्टार्ट होती है, मतलब 67,000 से, जो कि एक्चुअल प्राइस दिल्ली के अंदर। और ये ऑन रोड आते आते आपको 70 की पड़ेगी। और आपको बता दूँ इसका जो कंपटीशन है वो ओला, एथर वगैरह कंपनी से है जो सस्ते बेचती है।
तो अगर आप लोग भी कोई नया लेने की प्लानिंग कर रहे थे Electric Scooter, सोच रहे थे भैया हमें पैसा एक तरह फूकना ही है, तो ले सकते हो, कोई डाउट नहीं। और अगर आपको चाहिए value for money electric scooter, तो मेरे चैनल में बहुत सारे ऐसे Electric Scooter हैं जो इसी बजट में आते हैं और अच्छी रेंज के साथ अच्छी फीचर प्रोवाइड कराते हैं, अच्छी सर्विस भी प्रोवाइड कराते हैं। एज ओकिनावा का जहाँ तक मैंने सुना है या मैंने पढ़ा है या जितने मेरे जानकार हैं जिन्होंने ली हुई है, वो बताते हैं कि इसे सर्विस थोड़ी सी डामाडोल है, इसीलिए तो अगर आप लोग फिर भी लेना है तो आप लोग ले सकते हो। और अगर आप लोग ये वीडियो देखने के बाद इस Electric Scooter को ड्रॉप करें तो आइडिया लेने का, तो ही मेरे को टैग कर देना कोई सा भी लेके, ताकि मेरे को पता चले कि मैंने कितने लोगों को इस WASTE OF MONEY electric scooter लेने से बचाया है, ताकि मेरे को ऐसा अच्छा लगे कि लोग तक मेरी कनेक्टिविटी पहुंच रही है। बाकी अगर आपको कोई डाउट है, क्वेरी किसी बाइक को लेकर, गाड़ी को लेकर, Electric Scooter को लेकर, तो आप लोग मेरे को इंस्टाग्राम वीडियो में पूछ सकते हो। मैं आपकी क्वेरी को 100% सॉल्व करने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। और अगर आप लोग चाहते हो कि इस क्वेरी भी डिटेल वीडियो बना दो तो ये मेरे को बता सकते हो, मैं अपनी इन्फॉर्मेशन जुटा के आपके लिए डिटेल वीडियो लेकर आ जाऊँगा, ताकि आप लोग को डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल जाए कम से कम समय के अंदर में, एक वीडियो फॉर्मेट के अंदर में, ताकि आप लोग जब मन करे आप लोग दे सको। और अगर आपको थोड़ी श्रद्धा है थोड़ी सी, तो शेयर भी कर सको। बाकी इस वीडियो से भी इतना ही गाइस। अगर वीडियो अच्छी लगी, वीडियो लगी तो आपको पता क्या करना है, लाइक कमेंट सब्सक्राइब। तो बाय बाय, टेक केयर।